नमस्कार, Prabhasakshi देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं अंकित सिंह। वक्त संसद डायरी का है। सत्रहवीं लोकसभा का पहला शीतकालीन सत्र आज शुरू हो गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उम्मीद जताई कि संसद का शीतकालीन सत्र उच्च स्तर की चर्चा के साथ सार्थक सत्र होगा, जिसमें सभी सांसद अपना अपना योगदान देंगे। प्रधानमंत्री ने सत्र शुरू होने से पहले संसद परिसर में पत्रकारों से कहा कि सरकार सभी मुद्दों पर चर्चा के लिए तैयार है। संसद का शीतकालीन सत्र सोमवार से शुरू होकर 13 दिसंबर तक चलेगा। केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने सोमवार को लोकसभा में चीट फंड संशोधन विधेयक 2019 पेश किया, जिसका उद्देश्य चीट फंड क्षेत्र का सुव्यवस्थित विकास करने के लिए इस आय उद्योग के समक्ष आ रही अड़चनों को दूर करना है। सदन में विधेयक पेश करते हुए ठाकुर ने कहा कि चीट फंड सालों से छोटे कारोबारों और गरीब वर्ग के लोगों के लिए निवेश का स्रोत रहा है, लेकिन कुछ पक्षकारों ने इसमें अनियमितताओं को लेकर चिंता जताई थी, जिसके बाद सरकार ने एक परामर्श समूह बनाया था। इस बिल पर सभी दलों ने अपनी-अपनी राय रखी। सरकार ने सोमवार को लोकसभा में कहा कि दुनिया भर में मंदी के बावजूद इस समय देश की अर्थव्यवस्था सबसे तेजी से आगे बढ़ रही है और सरकार ने इसे मजबूती प्रदान करने के लिए बैंकों का विलय और उद्योगों को कर से छूट सहित कई कदम उठाए हैं। महाराष्ट्र में पिछले महीने बेमौसम बारिश की वजह से विभिन्न फसलों, बागवानी और किसानों को हुए नुकसान का मुद्दा सोमवार को लोकसभा में गूंजा। लोकसभा में कांग्रेस के नेता अधीर रंजन चौधरी ने यूरोपीय संघ के सांसदों के जम्मू कश्मीर दौरे को लेकर सरकार पर निशाना साधा और आरोप लगाया कि भारतीय संसद के सदस्यों को राज्य में जाने से रोका जा रहा, जो कि संसद और देश का अपमान है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता फारूक अब्दुल्ला को श्रीनगर में हिरासत में रखे जाने का मुद्दा उठाते हुए कांग्रेस, डीएमके और अन्य विपक्षी दलों के सदस्यों ने लोकसभा में सरकार पर निशाना साधा और लोकसभा अध्यक्ष से सरकार को अब्दुल्ला की तत्काल रिहा करने का आदेश देने का अनुरोध किया। इस मुद्दे पर विरोध जताते हुए कांग्रेस के सदस्यों ने सदन में एक तरीके से वॉकआउट भी किया। जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में छात्रावास शुल्क वृद्धि का मुद्दा लोकसभा में उठा और बसपा के एक सदस्य ने सरकार के इस कदम को निंदनीय बताया। अब Rajya Sabha की बात करते हैं। Rajya Sabha के 250वें सत्र के प्रारंभ होने पर सोमवार को आसन का नजारा कुछ बदला सा लग रहा था। यह बदलाव आसन की सहायता के लिए मौजूद रहने वाले मार्शलों की एकदम नई वेशभूषा के कारण महसूस हुआ। आमतौर पर उच्च सदन की बैठक आसन की मदद करने वाले कलगीदार पगड़ी पहने किसी मार्शल से सदन में आकर यह पुकार लगाने से शुरू होती है कि माननीय सदस्यों, माननीय सभापति जी, किंतु सोमवार को इन मार्शलों के सिर पर पगड़ी की बजाय नीले रंग की पी कैप थी।
साथ ही उन्होंने नीले रंग की आधुनिक सुरक्षा कर्मियों वाली वर्दी धारण कर रखी थी। भारत के संसदीय इतिहास में Rajya Sabha के योगदान की चर्चा करते हुए सभापति एम वेंकैया नायडू ने उच्च सदन के सभी सदस्यों को गंवा दिए गए अवसरों पर गंभीरता से आत्म अवलोकन करने की सलाह दी और आगाह किया कि अगर इस अवसर को गंवा दिया तो हमारी यानी Rajya Sabha की प्रासंगिकता पर खतरा आसन आ सकता है। नायडू ने सोमवार को Rajya Sabha की 250वें सत्र की पहली बैठक के मौके पर भारतीय शासन व्यवस्था में Rajya Sabha की भूमिका और भविष्य का रास्ता विषय पर विशेष चर्चा के दौरान कहा कि पिछले सड़सठ साल में देश में सामाजिक आर्थिक बदलाव की प्रक्रिया में उच्च सदन ने अहम भूमिका का निर्वहन किया है, लेकिन यह भी मानना होगा कि अभी सब कुछ सही नहीं है। भारत के संसदीय इतिहास में Rajya Sabha द्वारा दिए गए योगदान की सराहना करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को सभी दलों के सदस्यों को रुकावट के बजाय संवाद का रास्ता चुनने की नसीहत दी। प्रधानमंत्री मोदी ने उच्च सदन के 250वें सत्र के अवसर पर भारतीय राजनीति में Rajya Sabha की भूमिका आगे का मार्ग विषय पर हुए चर्चा में भाग लेते हुए कहा कि इस सदन ने कई ऐतिहासिक पल देखे हैं और कई बार इतिहास को मोड़ने का भी काम किया है। उन्होंने अस्थायित्व एवं विविधता को Rajya Sabha की दो विशेषता बताया। उन्होंने कहा कि भारत की एकता की जो ताकत है वह सबसे अधिक इसी सदन में प्रतिबिंबित होती है। उन्होंने कहा कि हर व्यक्ति के लिए चुनावी अखाड़ा पार करना संभव नहीं होता, किंतु इस व्यवस्था के कारण हमें ऐसे महानुभाव के अनुभव का लाभ मिलता है। पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने सोमवार को कहा कि राज्यों की परिषद होने के नाते प्रांतों की सीमाओं के पुनर्निर्धारण से संबंधित विधेयकों में Rajya Sabha की अधिक भूमिका होनी चाहिए। उन्होंने हालांकि इस संदर्भ में जम्मू कश्मीर का नाम नहीं लिया, जिसका हाल में ही पुनर्गठन हुआ था। इससे पहले Rajya Sabha में सोमवार को पूर्व वित्त मंत्री तथा सदन के पूर्व नेता अरुण जेटली तथा राम जेठमलानी एवं तीन पूर्व सदस्यों जगन्नाथ मिश्र, सुखदेव सिंह लिबरा और गुरदास दास गुप्ता को श्रद्धांजलि दी गई और इन नेताओं के सम्मान में बैठक दोपहर दो बजे तक स्थगित कर दी गई थी। तो ये थी आज की संसद की खबरें। कल फिर मुलाकात होगी संसद की खबरों के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।